नमस्कार दोस्तों, मैं नेताज और आप देख रहे हैं research official video. आज हम बात करेंगे नासा और स्पेसएक्स की टीम के पहले लॉन्च प्रयास से पीछे हटने के बारे में, जो कि क्रू सात मिशन को अंतरिक्ष स्टेशन पर ले जाना था। अंतरिक्ष स्टेशन पर एक नए चालक दल को ले जाने के लिए नासा और स्पेसएक्स का क्रू सात मिशन एक महत्वपूर्ण मिशन था। चालक दल में तीन अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री और एक जर्मन अंतरिक्ष यात्री शामिल थे। मिशन का लक्ष्य अंतरिक्ष स्टेशन पर चालक दल की संख्या को सात तक बढ़ाना था। मिशन का पहला लॉन्च प्रयास 25 अगस्त 2023 को निर्धारित किया गया था। हालाँकि, लॉन्च से कुछ घंटे पहले नासा और स्पेसएक्स की टीमों को तकनीकी समस्या के कारण लॉन्च को रद्द करना पड़ा। समस्या एक ईंधन पंप से संबंधित थी। नासा और स्पेसएक्स की टीमों ने बताया कि ईंधन पंप में एक रिसाव था। यह रिसाव पंप को ठीक से काम करने से रोक रहा था। रिसाव को ठीक करने के लिए टीमों को पंप को पूरी तरह से हटाना और फिर से स्थापित करना होगा। ईंधन पंप के रिसाव से लॉन्च को रद्द करना पड़ा क्योंकि यह अंतरिक्ष यान के सुरक्षित प्रक्षेपण के लिए आवश्यक था। रिसाव से अंतरिक्ष यान में ईंधन की मात्रा कम हो सकती थी, जिससे ये प्रक्षेपण स्थल से दूर जा सकता था। इसके अलावा रिसाव से अंतरिक्ष यान में आग लग सकती थी, जिससे दुर्घटना हो सकती थी। नासा और स्पेसएक्स की टीमें अब ईंधन पंप के रिसाव को ठीक करने के लिए काम कर रही हैं। टीमें रिसाव का कारण निर्धारित करने और इसे ठीक करने के लिए एक योजना विकसित करने के लिए काम कर रही हैं। टीमों को उम्मीद है कि वे रिसाव को जल्द से जल्द ठीक कर सकेंगी और मिशन को जल्द से जल्द लॉन्च कर सकेंगी। तो दोस्तों, यही थी जानकारी नासा और स्पेसएक्स की टीम के पहले लॉन्च प्रयास से पीछे हटने के बारे में। इस video को देखने के लिए धन्यवाद। और अगर आपको यह video पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक और सब्सक्राइब करें।